देखिए क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन है? The foci of the graph represented by x square minus four y square plus two x plus eight y minus seven equal to zero. The foci of the graph. अब सबसे पहले ध्यान रखिएगा, आपको क्वेश्चन देख के पकड़ में आना चाहिए कि किस इक्वेशन की बात कर रहे हैं। अगर इक्वेशन का फॉर्मेट कुछ ऐसा हो तो ध्यान रखिए ये पैराबोला है और इसका फोकस होता है ए कॉमा जीरो। अगर इक्वेशन कुछ इस तरह की है, मान लो ये जनरल इक्वेशन में कन्वर्ट हो जाएगी, तो इसका फोकाई होता है, ये इलिप्स है और इसका फोकाई होता है A E comma zero, right, A E comma zero. और अगर मान लो यहां पर सेंटर, जैसे अगर मान लो ऐसे दिए होते कि x माइनस एच का square upon a square plus y minus k का whole square upon b square equal to one, तो फोकाई होता plus minus a e plus h, इससे इक्वेट कर देते आप, और कॉमा के, लाइक दिस। यानी आपकी कंसेप्चुअली लॉजिक्स कैसे हैं इस पे पूरा क्वेश्चन मेथड डिपेंड करेगा। अच्छा, अगर मान लो हाइपरबोला की इक्वेशन हो तो हाइपरबोला और इलिप्स के कंसेप्ट सेम होते हैं, पर हाइपरबोला में माइनस आता है और इसकी फोकाई भी इसी ढंग से लिखते हैं। अगर मान लो यहाँ माइनस होता तो, तो भी यही होता। अब ध्यान दीजिए एक्स स्क्वायर है और ये माइनस फोर बाई स्क्वायर। जैसे ही आपने ये देखा, कई बार क्या होता है हम क्वेश्चंस पूरा पूरा करने लग जाते हैं, थोड़ा लॉजिक से चलो। अब मैं बता रहा हूं तो आप ये मत देखना, ये तो मैं आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए बताया। अगर आपका अंडरस्टैंडिंग ऑलरेडी है तो आपको वो चीज देखनी जो मैं आपको बताने वाला हूं। तो अब क्या होगा बताइए, तो अब बड़ा ही सिंपल सा लॉजिक है कि आप इसकी परफेक्ट स्क्वायरिंग करेंगे। तो जब परफेक्ट स्क्वायरिंग करेंगे तो आप ऐसा लिखेंगे x square plus two x, इसको एक साथ ले लिया, इसमें से माइनस फोर कॉमन लिया तो y square minus two y equal to seven लिख दिया। अब देखिए इसकी परफेक्ट स्क्वायरिंग के लिए आपने वन ऐड किया, वन सब्ट्रैक्ट किया, ये आप डायरेक्ट कर सकते थे, मैं आपको अभी पूरा समझा रहा हूं इसलिए एक एक स्टेप को लिखते हुए चलूंगा। ये करा, अब ये मिल गया x माइनस प्लस वन का होल स्क्वायर, एक तरह से माइनस वन, ठीक है। यहां पर मिल गया minus four times of y minus one का whole square minus minus plus four and this equal to seven. अब ये माइनस वन और प्लस फोर, तो ये बचा थ्री, थ्री उधर गया तो फोर, यानी आपके पास कुछ रिजल्टेंट इक्वेशन ऐसी आई, x प्लस वन का whole square minus y minus one, four times of y minus one का होल स्क्वायर इक्वल टू फोर, या x इतना नहीं करना, याद रखना, ये समझाने के लिए कर रहा हूं, y माइनस वन का whole square upon one equal to one, this is hyperbolic equation. अब इसकी फोकाई का बड़ा सिंपल लॉजिक है कि आपको इसको जीरो से इक्वेट करना है, यानी इसकी फोकाई होगी minus one plus minus a comma, इसको जीरो से इक्वेट करोगे तो वन। तो सबसे पहले देखिए कि y में कोऑर्डिनेट वन कहां है, इसमें रूट फाइव है, नहीं ले सकते, इसमें भी रूट फाइव है, नहीं ले सकते, राइट। दूसरी बात, यहां पर जो पोर्शन होगा वो वन प्लस माइनस के टर्म में होना चाहिए, जो इसी में दिख रहा है, देखिए राइट, और वन भी दिख रहा है यहां पर, तो वन ये भी ये था ही नहीं। अच्छा, यहां पर ये माइनस वन और इसके साथ आ गया तो ये भी नहीं है। तो इसका मतलब आपने कितनी इजीली ऑप्शंस को रिजेक्ट करके आंसर दे दिया। अब आप क्या करोगे, अगर मैं पूरा ही करवाऊं, पूरा सीख लीजिए जिससे पता रहे आगे के लिए। आपको सबसे पहले ये परफेक्ट स्क्वायरिंग तो हो गई, ई निकालना होगा। ई होता है under root one plus b square by a square, यानी ये हो गया under root one plus one by four, ये means root five by four. A square कितना है बेटा फोर, बी स्क्वायर कितना है वन, तो इसका मतलब ए ई कितना हो जाएगा टू इंटू ये five by root five by two into root five by two, यानी रूट फाइव। फोकाई के प्लस माइनस होगा, फोकाई क्या होगी x plus one equal to plus minus a, यानी रूट फाइव। तो आप लिखोगे x equal to minus one plus minus root five, और y को जीरो से इक्वेट कर दो तो y minus one equal to zero, तो y इक्वल टू वन, तो आंसर हो गया minus one plus minus root five comma one. तो माइनस वन, अब देखो माइनस वन यहां पर, ये कॉमा गलत लग गया यहां पे, जैसे ये लिखा था ना वन प्लस माइनस, वो इसीलिए अब मैंने पूरा करवाया कॉमा वन, और वहां लिखा है माइनस वन प्लस माइनस लिखना था, तो आंसर इसका होगा, याद रखिएगा, minus one plus minus root five comma one, जो आप देख के ही बता सकते थे। वैसे भी जब मैंने आपको बोला minus one plus minus a comma one देखना, तो माइनस वन इसी में है और वन भी इसी में, और किसी में भी देखिए माइनस वन यहां आया, इसमें आया है पर वो वाई इसके साथ चला गया, गलत हो गया, इसमें प्लस वन आया, नहीं लेना। यानी आप विदाउट कंप्लीट सॉल्व भी क्वेश्चन के आंसर दे सकते हैं, जस्ट डिपेंड कि आप किस माइंड सेटअप से पेपर कर रहे हैं, लॉजिक कितना है, कंसेप्ट कितना है, और पढ़ने के तरीके में ये चेंजेस जरूर लाइए। तो ये माइनस वन आप ध्यान दें तो इसी में दिख रहा था, बस ये कॉमा गलत लग गया था, ये minus one plus minus root five comma one is a right answer.